हेलो फ्रेंड्स, मैं Sony Sharma आप सभी का स्वागत करती हूं अपने YouTube channel पर। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि EWS category क्या होती है और आज हम बात करेंगे कि DG Category क्या होती है। देखिए, कई बार क्या होता है, आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि DG Category और EWS category same है, बट ऐसा नहीं है। DG Category अलग है और EWS category अलग है। EWS category के बारे में मैंने अपने लास्ट वीडियो में बताया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ पहले आप प्ले लिस्ट पे जाके वो वीडियो देखिए। देखिए, अगर आप दिल्ली में रहते हैं और आप DG Category में आते हैं और दिल्ली के प्राइवेट स्कूल में अपने बच्चों का एडमिशन करवा के उन्हें निःशुल्क शिक्षा प्राप्त करवाना चाहते हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि कई बार क्या होता है, आपके पास सभी दस्तावेज होने के बावजूद भी आप अपने बच्चे का एडमिशन करवाने का मौका गंवा देते हैं, क्योंकि लोगों की धारणा है कि अगर आपके पास इनकम सर्टिफिकेट है तभी आप EWS कोटे में या DG Category में अपना बच्चों का एडमिशन करवा सकते हैं। बट EWS category और DG Category बिल्कुल भिन्न है, दोनों में बहुत अंतर है। EWS category में इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन के लोग आते हैं और DG Category में डिसएडवांटेज ग्रुप के लोग आते हैं। तो कौन कौन से वो लोग हैं जो DG Category में शामिल होते हैं? देखिए, नंबर वन है एससी कैटेगरी के लोग जो अनुसूचित जाति से बिलोंग करते हैं, उन्हें DG Category में रखा गया है। नंबर टू है एसटी कैटेगरी के लोग, आ, मतलब अनुसूचित जनजाति के जो लोग होते हैं उन्हें भी DG Category में रखा गया है। और नंबर थ्री है OBC non creamy layer category के लोग, उन्हें भी DG Category के अंतर्गत रखा गया है। नंबर चार है डिसेबल्ड चिल्ड्रन, जिन्हें स्पेशल नीड की ज़रूरत होती है, उन बच्चों को भी DG Category के अंदर रखा गया है। नंबर छः है ट्रांसजेंडर बच्चों को भी DG Category के अंदर रखा गया है। नंबर सात है जो बच्चे HIV पॉजिटिव होते हैं, HIV से ग्रसित होते हैं, उन बच्चों को भी DG Category के अंतर्गत रखा गया है। अगर आप दिल्ली के अंदर रहते हैं और अपने बच्चे को निःशुल्क शिक्षा प्राइवेट स्कूल में दिलवाना चाहते हैं तो इन कैटेगरी को साबित करने के लिए जो सर्टिफिकेट होगा वो दिल्ली का ही जारी होना चाहिए। अगर सर्टिफिकेट दिल्ली का नहीं होगा तो वो मान्य नहीं होगा। देखिए, दिल्ली के प्राइवेट स्कूलों में हर साल EWS और DG Category के RTE के तहत हर साल फॉर्म निकलते हैं और कई लकली पेरेंट्स होते हैं जो अपने बच्चों का एडमिशन करवा पाते हैं। कई पेरेंट्स हैं कि डॉक्यूमेंट्स की नॉलेज ना होने के कारण वो अपने बच्चों का एडमिशन नहीं करवा पाते। देखिए, अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चे का एडमिशन दिल्ली के प्राइवेट स्कूल में आसानी से हो सके तो मेरी कोशिश यही रहेगी कि मैं एडमिशन से रिलेटेड हर जानकारी अपने वीडियो में साझा कर सकूं। अगर आप मेरे चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इसी तरह की नॉलेजेबल वीडियो मैं आपके लिए लाती रहूँगी। और मेरे चैनल को शेयर करना तो बिल्कुल भी मत भूलिए। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। Thank you so much. मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।